Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं ऑयल बनाने वाली हूँ और इसमें मैं यूज़ करूँगी पत्ता गोभी कैबेज का। फ्रेंड्स, जो कैबेज होता है इसमें विटामिन ए होता है जो एंटी एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और जिनको भी aloepeshiya की प्रॉब्लम होती है, मतलब जो अचानक से बाल झड़ने लगते हैं, उस प्रॉब्लम को ये दूर करता है और ये बालों को स्वस्थ बनाने का काम भी करता है। तो मैं इसमें ये पत्ता गोभी लूँगी और इसको मैं मिक्सर जार में डालूँगी। और ये देखिए, मैंने मिक्सर जार में पत्ता गोभी डाल लिया है और ये बहुत ही अच्छा होता है, हमारे बालों की hair fall को कम करता है। तो आप इसे इसे यूज़ ज़रूर कीजिए। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी करी लीव्स। एक मुट्ठी भर के मैंने करी लीव्स ले लिया है और वो भी मैं इसी में ऐड कर दूँगी दोनों को। और बिना पानी डाले, बिना ऑयल डाले हमें इसे पीस लेना है, थोड़ा सा दरदरा कर लेना है इसे। और जो ये नीम होती है, ये इससे हमारे बाल लंबे होते हैं, मजबूत होते हैं और जो बालों को सफ़ेद होने से रोकता है, ये dandruff की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है और इस स्कैल्प के इन्फेक्शन को भी दूर करता है। तो ये काफ़ी अच्छा होता है हमारे हेयर्स के लिए। ये खाने में, खाने के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अगर आप आप इसे अपनी डाइट में भी शामिल करते हैं तो आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे। अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। और ये देखिए, ये मैंने हल्का सा दरदरा कर लिया है। तो नीम की पत्तियां कुछ तो साबुत है और कुछ दरदरी सी हो गई है, हमें ऐसा ही चाहिए। अब हम इसे एक पैन में ऐड करेंगे और मैं मैंने इसे एक पैन में डाल लिया है। और अब मैं इसमें ये डालूँगी एलोवेरा की लीफ और बस मैंने इसे वॉश करके छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और इसके बाद लास्ट में इसमें मेथी दाना ऐड करूँगी। ये देखिए, मेथी दाना मैं हमेशा अपने हर ऑयल में अधिकतर यूज़ करती हूँ। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सरसों का ऑयल। आप चाहें तो कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो सरसों का तेल यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो तिल का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। और आप चाहें तो कोकोनट और मस और तिल के तेल को एक आधा आधा क्वांटिटी में लेके भी यूज़ कर सकते हैं। बट अभी मैं फ़िलहाल सरसों के ऑयल में इसे बना रही हूँ। और ये देखिए, मैं एक कप के आसपास सरसों का तेल इसमें ऐड कर देती हूँ। मैं इसे बना रही हूँ। आप इसे वन मंथ के लिए स्टोर कर सकते हैं इजीली। और ये देखिए, मैंने एक कप, एक ग्लास के आसपास, छोटे ग्लास के आसपास इसमें ऑयल ऐड कर दिया है। और ये देखिए, ऐड करने के बाद ऑयल को मैंने इसको गैस पे चढ़ा दिया है। गैस एकदम स्लो है। ये देखिए, स्लो पे इसको हमें कुक करना है जब तक इसका सारा मॉइस्चर ख़त्म नहीं हो जाता है। और इसमें आपको पंद्रह से बीस मिनट इस प्रोसेस में लगेंगे। और उसके बाद जब ये बन जाता है तो मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसा लुक करेगा इस इस ऑयल को। और हम एक दो चीज़ें और ऐड करेंगे, तो आप प्लीज़ लास्ट तक बने रहिए। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
ये देखिए हमारा तेल धीरे धीरे कुक हो रहा है। तब तक मैं आपको इस ऑयल का ओवरऑल बेनिफिट्स बता देती हूँ कि अगर आपके hair में स्कैल्प में खुजली है तो हमने इसमें एलोवेरा ऐड किया है जिससे वो दूर होगा। और बालों में अगर चिपचिपाहट की प्रॉब्लम रहती है तो वो भी एलोवेरा से दूर हो जाएगी। और दोबारा बाल उगाने में भी हेल्प करता है एलोवेरा, तो आप ज़रूर ऐड कीजिए, ये नुकसान नहीं करेगा, dandruff को भी ख़त्म करता है और hair growth करता है एलोवेरा, तो बहुत ही अच्छा है, आप इसे ऐड ज़रूर करें। और बालों की नमी को बनाए रखता है एलोवेरा, ये बहुत सारे यूजेस का, काम करता है हमारे बालों के लिए, इसलिए आप ऐड ज़रूर करेंगे इसे। और नीम जो होता है, मीठी नीम हमने लिया है, वो हमारे बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, मजबूत बनाता है, scalp infection को दूर करता है और बालों को लॉन्ग करता है। और जो aloepeshiya हो जाता है, अचानक से बाल झड़ने लगते हैं, तो पत्ता गोभी उसके लिए काफ़ी अच्छा है, बालों को स्वस्थ बनाता है और बालों को विकास के लिए काफ़ी अच्छा है पत्ता गोभी। आप लोगों को वो सुन के अजीब लग रहा होगा, बट आप लोग यूज़ करके देखिएगा। पत्ता गोभी आप चाहें तो इसका जूस निकाल के जूस भी बालों में लगा के आधे घंटे बाद बालों को वॉश कर सकते हैं, तो आपके अचानक से जो बाल झड़ने लगे हैं वो कम हो जाएंगे। और ये देखिए ये कैसे इसमें तेज़ी से ये हो रहा है, बट आपको लग रहा होगा कि गैस काफ़ी तेज़ है, बट बट गैस एकदम स्लो ही है। ये स्लो पे भी ऐसे ही होता है। और फ्रेंड्स मैंने और भी कई सारे ऑयल बनाए हैं, लौकी के और अनियन के और मेथी दाना, मीठी नीम, एलोवेरा सबके बनाए हैं। आप वो भी ट्राई कीजिए, वो सभी बहुत अच्छे हैं। जो भी आपके बालों को सूट करे आप वो यूज़ करें दो से तीन महीने के लिए, तभी आपको फ़र्क नज़र आएगा। और ये देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं स्लो फ्लेम पे, और अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। और अभी अभी ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे, फिर इसके इसमें हम और भी ऑयल ऐड करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी क्या ऐड करना है। और ये देखिए मैंने तेल को स्ट्रेन कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी कैस्टर ऑयल। ये देखिए अरंडी का तेल, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आपके hair growth के लिए। ये दो से तीन चम्मच मैंने ऐड कर दिया है। और मैं ये डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल, ये भी दो से तीन चम्मच डालूंगी। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें या तो ना डालें, बट आपको कैस्टर ऑयल ज़रूर डालना है। और अगर आपके बाल ज़्यादा ही फ्रीजी और दो मुँह है और रूखे रूखे से बाल हैं तो आप इसमें विटामिन ई की कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं साथ में चार से पाँच, और आपका ऑयल बन के तैयार है। और आपको अच्छे से बालों में मसाज देनी है और ये आपको वीक में दो से तीन बार ज़रूर लगाना है बालों में, और उसके बाद वॉश करना है। और उसके बाद आपको ये कम से कम मंथ पूरे टू मंथ यूज़ करना है आपको अच्छे रिजल्ट्स के लिए। ये ऐसा नहीं है कि एक बार लगाएंगे और आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा, इसलिए प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसको एक से दो महीना यूज़ करें, उसके बाद ही आप जज करें ऑयल को कि ये काम करता है कि नहीं करता है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.